आज के दिन में एक दिलाइक साहूंगा कि कहनी है इक बात हमें इस देश के पहरे दारों से अंबल के रहना अपने गर में चुपे हुए करदारों से जाप रहे हैं अपने दिवारों से डॉक्टर राजकुमार वेरका ने जल्यावला बाग में फेहराया तिरंगा देशबक्ती के गीतों से शहीदों को दीश्रधांचली सबतंत्रता दिवस पर आज शहीदों की धर्ती जल्यावला बाग में पूर्व कैबिनेट मंत्री व भाजपा पंजाब के उपाध्यक्ष डॉक्टर राजकुमार वेरका ने ध्वजा रोहन की रसम अदा की उन्होंने जल्यावले बाग के शहीदों को नमन किया डॉक्टर वेका ने सबी देशवासियों को अजादी दिवस की बदाई देते हुए कहा कि जल्यावला बाग के शहीदों के शहीदी की वज़ा से ही आज हम अजादी की हवा में सांस ले रहे हैं क्यूंकि जब इस धर्ती पर शहादिते हुई तब इस कार्ण ने पूरे देश के लोगों के दिलों में आजादी पाने की लहर को बल दिया डॉक्टर वेका ने देश के फोजियों और सुरक्षा बलों को भी नमन किया उन्होंने कहा कि आज भारत देश सुरक्षित हाथों में है क्यूंकि देश का सबसे बड़ा चौकिदार प्रधार्मंट्री नरेंद्र मोधी पूरे देश के लोगों के लिए जाग रा है इसलिए चिंता की कोई जरूरत नहीं है इस मौके पर प्रसित गायक हरिंदर सोहल ने देश भक्ती के गीत गाकर देश भी देश से पहुंचे सेलानियों को देश भक्ती के रंग में रंगा ऐसी किनिया कॉर्बानिया देके इस देश नों अजाद करवाया है साड़े सरदाते जाबाज चिपाही साड़े फोजी जवान वो सुरक्षा दया हुंगारा पर रहे है अपने कारबार नुच्याडिके साड़े सुरक्षा वास्ते ओ जाबाज लड़ रहे है आज देज दे नसी उन्होंनों नमन कर दे हैं, आज दे दे न साड़े देज्दे परधानमंत्री नरींदरभाई मोदी ने आज देजता, टरंगा, लाल के लिए तो फैरा कि देज्दे लोकानू सुरखषा दयुकीन बनाया है, सुरक्षा दा यकीन दिलाया है और यह क्या है कि जद तक में जिन्दर भाई मोधी जीनदा है तब तक देश सुरक्षत हातों से है और देश सुरक्षा रहेगा